हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि सारी लेटेस्ट अपडेट और वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले।
Hello students, welcome to economics online. आज इकोनॉमिक्स की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे यह क्वेश्चन, प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष करों से आप क्या समझते हैं? प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष करों के गुण और दोषों की विवेचना कीजिए। तो सबसे पहले लेते हैं प्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर क्या होता है? जब किसी कर का करापात, इम्पैक्ट ऑफ टैक्स, करापात को कहते हैं, और करों का भार, टैक्स इंसिडेंस, करों का भार एक ही व्यक्ति पर पड़ता है। प्रत्यक्ष कर से हमारा तात्पर्य है जब किसी कर का करापात और करों का भार एक ही व्यक्ति पर पड़ता है तो वह कर प्रत्यक्ष कर कहलाता है। प्रत्यक्ष कर जिस व्यक्ति पर लगाए जाते हैं उसका भुगतान उसी व्यक्ति द्वारा किया जाता है। करदाता उसका भार दूसरों पर नहीं टाल सकता। प्रत्यक्ष कर के उदाहरण हैं आय कर है, उत्तराधिकार कर है, निगम का कर है, मृत्यु कर है, उपहार कर है, कृषि आय कर आदि। ये सभी कर प्रत्यक्ष कर की कैटेगरी में, उनकी श्रेणी में आते हैं, जो एक ही व्यक्ति पर लगाए जाते हैं और जिस पर लगाए जाते हैं उसका भुगतान उसी व्यक्ति को करना पड़ता है। प्रत्यक्ष कर की कुछ परिभाषाएं भी अलग-अलग अर्थशास्त्रियों ने दी हैं। प्रोफेसर डाल्टन के अनुसार प्रत्यक्ष कर का भुगतान वास्तव में वही व्यक्ति करता है जिस पर यह वैधानिक रूप से लगाया जाता है। बिल्कुल सही। प्रोफेसर जे के मेहता ने कहा, उसने भी इसी बात को दोहराया, प्रत्यक्ष कर वह है जो पूर्ण रूपेण उस व्यक्ति द्वारा चुकाया जाता है जिस पर वह लगाया जाता है। अब आते हैं कि प्रत्यक्ष करों के गुण क्या हैं। गुण आता है या लाभ आता है तो एक ही बात है। सबसे पहला लाभ है नंबर एक, न्यायपूर्ण। प्रत्यक्ष कर न्यायपूर्ण होते हैं क्योंकि ये कर व्यक्तियों की करदान क्षमता के आधार पर लगाए जाते हैं। इन करों का भार धनी वर्ग पर अधिक तथा निर्धनों पर कम पड़ता है। प्रत्यक्ष कर की दरें प्रगतिशील होती हैं। दूसरा है मितव्ययिता। प्रत्यक्ष करों में मितव्ययिता पाई जाती है क्योंकि इन करों को वसूल करने में राज्य को अधिक व्यय नहीं करना पड़ता।
निश्चितता, प्रत्यक्ष करों में निश्चितता का गुण भी पाया जाता है, क्योंकि इन करों के संबंध में करदाता को पूर्ण जानकारी रहती है। और तीसरा होता है लोचता। प्रत्यक्ष कर लोचदार होते हैं। सरकार इन करों में आवश्यकता अनुसार परिवर्तन कर सकती है। लोचदार यानी लचीला, जिसको कम या ज़्यादा किया जा सकता हो, अर्थात इस प्रकार के कर होते हैं। चौथा, नागरिक चेतना। प्रत्यक्ष कर नागरिक स्वयं जमा करता है तथा स्वयं ही उसका भार वहन करता है। इस कारण वह यह जानने का प्रयास करता है कि दिए गए कर का उपयोग सार्वजनिक हित के कार्यों में हो रहा है अथवा नहीं। इस प्रकार कर का भुगतान करने के पश्चात व्यक्ति में आदर्श नागरिकता एवं कर्तव्य परायणता की भावना भी जागृत हो जाती है। पांचवा है उत्पादकता। प्रत्यक्ष कर उत्पादक होते हैं। करों की मात्रा में थोड़ी सी वृद्धि से ही अधिक आय प्राप्त हो जाती है, जिसका उपयोग देश के आर्थिक विकास में किया जाता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में किया जाता है। छठा है समानता। प्रत्यक्ष कर प्रगतिशील होते हैं। ये कर धनी व्यक्तियों पर अधिक मात्रा में तथा गरीब वर्ग पर कम मात्रा में लगाए जाते हैं। इस प्रकार प्रत्यक्ष कर आर्थिक असमानता समाप्त करके समाज में समानता लाने का प्रयास करते हैं। इनसे कुछ हानियाँ भी हैं। वो क्या है? नंबर एक, करों की चोरी। प्रत्यक्ष करों में सबसे बड़ा दोष है कि व्यक्ति इन करों का भुगतान ईमानदारी के साथ नहीं करते। समाज में अधिक आय प्राप्त करने वाले वर्ग एवं व्यापारी वर्ग झूठे हिसाब किताब बनाकर वह अपनी आय कम दिखाकर करों से बचने का प्रयास करते हैं। दूसरा है असुविधाजनक। प्रत्यक्ष कर असुविधाजनक व कष्टप्रद होते हैं। करदाता को आय व्यय का विवरण तैयार कर अधिकारी के सम्मुख रखना पड़ता है तथा उसे पूर्ण रूप से संतुष्ट करना पड़ता है। कर अधिकारी के संतुष्ट न होने पर करदाता को पर्याप्त असुविधा भी होती है। तीसरा है बेईमानी को प्रोत्साहन। प्रत्यक्ष कर का भार सच्चे व ईमानदार व्यक्तियों पर अधिक पड़ता है, क्योंकि बेईमान व्यक्ति झूठे हिसाब किताब बनाकर रिश्वत देकर करों से बच जाते हैं। अन्य व्यक्ति भी इन करों से बचने का मार्ग ढूँढने का प्रयास करते हैं। इस प्रकार इन करों से बेईमानी व भ्रष्टाचार को प्रोत्साहन मिला है।
नंबर चार, करों की मनमानी दर। प्रत्यक्ष करों की दर सरकार स्वेच्छापूर्वक निर्धारित करती है, ऊपर बताया जा चुका है, लचीला है, इनमें लोचता है, कम या ज़्यादा किए जा सकते हैं। इन करों के निर्धारण में किसी प्रकार का वैधानिक आधार नहीं होता। राज्य सरकार द्वारा कभी-कभी उच्च करारोपण से उद्योग धंधे बंद हो जाते हैं तथा उच्च करों की दर से प्रभावित होकर लोग अपनी आय में वृद्धि करना तथा उत्पादन कार्य बंद कर देते हैं। इससे डेवलपमेंट भी कम होता है। फिफ्थ है, प्रत्यक्ष कर निर्धन वर्ग पर नहीं लगाए जा सकते। प्रत्यक्ष कर सभी नागरिकों के ऊपर नहीं लगाए जा सकते। एक निश्चित सीमा से कम आय वाले लोग इन करों से मुक्त रहते हैं। एक क्राइटेरिया होता है, लिमिटेशन होती है कि इतनी आय से, अर्थात जैसे कि आज इनकम टैक्स को देखते हैं कि पाँच लाख से कम कमाने वाले लोगों पर इनकम टैक्स लागू नहीं है। तो एक सीमा निर्धारित की जाती है, जो गरीब लोग हैं उन पर इसको नहीं लगाया जाता। नंबर सिक्स, सीमित क्षेत्र। प्रत्यक्ष कर कुछ व्यक्तियों से लिया जाता है। इस प्रकार आय के लिए समाज के कुछ थोड़े से व्यक्तियों पर ही निर्भर रहना पड़ता है। सातवां, अफसरशाही। प्रत्यक्ष करों के संबंध में अधिकांश निर्णय अधिकारियों द्वारा लिए जाते हैं। निर्णय करने में अधिकारीगण भ्रष्ट तरीके अपनाते हैं, जिससे समाज में अफसरशाही का बोलबाला रहता है। नेक्स्ट है अपर्याप्त आय। प्रत्यक्ष करों से प्राप्त आय अधिकांशतः बहुत कम होती है, जिसका परिणाम होता है कि सार्वजनिक आय का थोड़ा सा ही अंश इन करों से प्राप्त होता है। निष्कर्ष रूप में यदि कहा जाए तो वास्तव में प्रत्यक्ष करों के अंदर दोष भी बहुत हैं, प्रशासनिक कार्य प्रणाली के कारण है जो दोष हैं, सिद्धांतों के कारण नहीं है। अर्थात जो अफसरशाही वो बिक जाती है थोड़े से स्वार्थ के लिए रिश्वत लेकर, इनमें कुछ फिर बदल कर डालते हैं। अतः इन दोषों के बावजूद भी ये कर बहुत अधिक लाभदायक हैं यदि इनको बहुत ही स्पष्टता से, सरलता से, ईमानदारी से लागू किया जाए। नेक्स्ट होता है परोक्ष कर या अप्रत्यक्ष कर। अप्रत्यक्ष कर वे कर होते हैं जिनका करापात एक व्यक्ति पर तथा कराघात का भुगतान या कर भार दूसरे व्यक्ति पर पड़ता है। अर्थात सरकार द्वारा कर जिस व्यक्ति पर लगाया जाता है वह कर के भार को दूसरे व्यक्ति के ऊपर टाल देता है। अप्रत्यक्ष करों के क्या उदाहरण है आप समझ जाएँगे। बिक्री कर है। जब हम कोई बाजार में वस्तु खरीदने के लिए जाते हैं तो सरकार उस दुकानदार से, उस शॉपकीपर से ये कर लेती है, टैक्स लेती है, लेकिन वो शॉपकीपर उस वस्तु के मूल्य में ही उसको ऐड करके कस्टमर को बेचता है, यानी किससे वसूलता है? कस्टमर से वसूलता है। लगा उसके ऊपर था शॉपकीपर के ऊपर, लेकिन वो कस्टमर पर डाल देता है। इसीलिए इनको परोक्ष कर या अप्रत्यक्ष कर कहते हैं। इसमें बिक्री कर है, आयात निर्यात कर है, उत्पादन कर है, मनोरंजन कर है। इसकी परिभाषाएँ हैं। प्रोफेसर डाल्टन ने कहा है कि परोक्ष कर एक व्यक्ति पर लगाया जाता है, किंतु उसका भुगतान पूर्णतया या आंशिक रूप से किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा किया जाता है। प्रोफेसर जे एस मिल के अनुसार परोक्ष कर तक एक ऐसे व्यक्ति से, परोक्ष कर एक ऐसे व्यक्ति से इस आशा से लिया जाता है कि वह इसे किसी दूसरे व्यक्ति से वसूल कर अपनी क्षतिपूर्ति कर लेगा। इनके भी कुछ लाभ हैं। नंबर एक है सुविधाजनक। अप्रत्यक्ष कर सुविधाजनक होते हैं क्योंकि करदाता को कर का भुगतान करते समय इस बात का आभास नहीं होता है कि वह कर का भुगतान भी कर रहा है, क्योंकि वह उस वस्तु के मूल्य में ही इंक्लूड होता है, शामिल होता है। कर वस्तुओं एवं सेवाओं के मूल्य में ही सम्मिलित रहते हैं, अतः करदाता को इनका भार अनुभव नहीं होता। सरकार के लिए भी ये सुविधाजनक रहते हैं क्योंकि सरकार इन करों को उत्पादकों या व्यापारियों से प्रत्यक्ष रूप से सरलतापूर्वक प्राप्त कर लेती है। दूसरा होता है कर वंचन कठिन होता है। अप्रत्यक्ष करों की करदाता चोरी नहीं कर पाता क्योंकि ये कर वस्तुओं के मूल्य में सम्मिलित होते हैं, जिस प्रकार से जीएसटी है। जब कोई उपभोक्ता वस्तुएँ खरीदता है तो उसे ये कर आवश्यक रूप से देने पड़ते हैं। ये कर उत्पादकों एवं व्यापारियों द्वारा राजकोष में जमा किए जाते हैं, उन्हें तो देने पड़ेंगे, लेकिन वे सभी व्यापारी, वे सभी उत्पादक सभी कस्टमर से इसको वसूल कर वहाँ जमा करते हैं। कस्टमर ये समझता है कि शायद मैंने कोई किसी तरह का टैक्स नहीं दिया है, मैंने तो केवल इस वस्तु का मूल्य दिया है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि उस वस्तु के मूल्य के साथ वो टैक्स भी, वो जीएसटी भी जिस भी रूप में लिया जा रहा है वो पहले से ही इंक्लूड है। तीसरा है न्यायपूर्ण। ये कर न्यायपूर्ण होते हैं क्योंकि समाज का प्रत्येक व्यक्ति इन करों का भुगतान करता है। जो व्यक्ति अधिक वस्तु एवं सेवाओं का उपयोग करता है उसे अधिक कर देने पड़ते हैं तथा जो व्यक्ति वस्तु एवं सेवाओं का कम प्रयोग करता है उसे कम करों का भुगतान करना पड़ता है। इस प्रकार ये कर प्रत्यक्ष करों की अपेक्षा श्रेष्ठ माने जाते हैं।
चौथा है सामाजिक हित की दृष्टि से उत्तम। अप्रत्यक्ष कर सामाजिक लाभ की दृष्टि से उत्तम होते हैं, क्योंकि सरकार करों की मात्रा में वृद्धि करके इस प्रकार की उपभोग वस्तुओं के प्रयोग को हतोत्साहित कर सकती है जिनका समाज पर कुप्रभाव पड़ता है, जैसे शराब, गांजा, अफीम आदि मादक पदार्थों पर उच्च कर लगाकर इनके उपयोग को कम किया जा सकता है, इसीलिए इन पर सबसे ज़्यादा टैक्स होता है। लोचदार, पांचवा नंबर, अप्रत्यक्ष करों की प्रकृति भी लोचदार है। आवश्यक वस्तुओं पर कर में थोड़ी सी वृद्धि करके सरकार अपनी आय में वृद्धि कर सकती है। छठा है विस्तृत आधार। अप्रत्यक्ष करों का आधार विस्तृत होता है क्योंकि सरकार को अनेक स्रोतों से आय प्राप्त होती है। सरकार अनेक मदों पर थोड़ी थोड़ी मात्रा में कर लगाकर अधिक आय प्राप्त करने में सफल रहती है। इनसे कुछ हानियां भी हैं। अब अप्रत्यक्ष करों के क्या दोष हैं, क्या हानियां हैं? नंबर एक है कर भार परिवर्तन से हानि। अप्रत्यक्ष करों में कर का भार एक दूसरे पर टालने का प्रयास किया जाता है, जिसके कारण अंतिम व्यक्ति पर इन करों का भार अधिक पड़ता है। उदाहरण के लिए बिक्री कर फर्म देती है, फर्म इसका भार थोक व्यापारियों पर टाल देती है। थोक व्यापारी फुटकर व्यापारी पर तथा फुटकर व्यापारी मूल्य वृद्धि करके उपभोक्ताओं पर टाल देता है। इस प्रक्रिया से वस्तुओं के मूल्य में वृद्धि हो जाती है, जिसका प्रभाव निर्धन उपभोक्ताओं पर बहुत अधिक पड़ता है। दूसरा है मितव्ययिता का अभाव। इन करों को वसूल करने में सरकार को बहुत अधिक खर्चा नहीं करना पड़ता, इस कारण ये बहुत ही मितव्ययी हैं, इनमें कोई खर्च नहीं आता है। केवल उपभोक्ताओं से वे उत्पादक लोग वसूलते हैं, सरकार उत्पादकों से लेती है, अर्थात वे उत्पादक सरकार के कोष में जमा करते रहते हैं। न्याय संगत नहीं है। अप्रत्यक्ष कर प्राय वस्तुओं एवं सेवाओं के उपभोग पर लगाए जाते हैं, इसलिए इनका भार निर्धन वर्ग पर अधिक पड़ता है, जबकि प्रत्यक्ष कर का भार निर्धन वर्ग पर नहीं पड़ता। वहाँ एक क्राइटेरिया, एक लिमिटेशन है, आय सीमा है, लेकिन यहाँ इन करों का भार सब पर पड़ता है, गरीब लोगों पर और अमीर लोगों पर, दोनों पर पड़ता है। ये चौथा पॉइंट है, ये कर अनिश्चित होते हैं। परोक्ष करों से होने वाली आय अनिश्चित होती है, क्योंकि अप्रत्यक्ष कर वस्तुओं की बिक्री की मात्रा पर निर्भर होते हैं। जितना वस्तुएं बिकेंगी उतना ही जीएसटी आएगा, टैक्स आएगा, उतना ही सरकार के खाते में अधिक जाएगा। उपभोक्ताओं की मांग का पूर्वानुमान लगाना कठिन होता है, अतः ये कहा जा सकता है कि अप्रत्यक्ष कर अनिश्चित होते हैं।
पांचवा, करों की चोरी का प्रयास। अप्रत्यक्ष करों की चोरी का प्रयास किया जाता है। उदाहरण के लिए सरकार बिक्री कर लगाती है, विक्रेता वस्तुओं की बिक्री का झूठा लेखा जोखा रखता है तथा बिक्री कर को राजकोष में जमा नहीं करता, जबकि उपभोक्ताओं से वसूलता रहता है, तो उसकी ये चोरी करता है। छठा है नागरिकता की भावना का अभाव। करदाताओं को अप्रत्यक्ष करों का भुगतान करते समय कर भार अनुभव नहीं होता, अतः उन्हें इस विषय में किसी प्रकार की रुचि नहीं होती है कि कर का उपभोग जनहित की दृष्टि से हो रहा है अथवा नहीं हो रहा है। ये करदाताओं में उत्तम नागरिकता की भावना जागृत करने में समर्थ रहते हैं। सेवेंथ है प्रभावपूर्ण मांग में कमी। अप्रत्यक्ष करों की दरों में वृद्धि करने से वस्तुओं की कीमतें बढ़ जाती हैं, जिनके कारण वस्तुओं की मांग में कमी आती है। मांग में इस कमी का प्रभाव उत्पादन एवं राष्ट्रीय आय दोनों पर पड़ता है, जिससे राष्ट्र के आर्थिक विकास में बाधा पड़ती है। इस प्रकार हमने डिस्कस किया कि प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर क्या होते हैं, अलग-अलग इनको समझाया, इनसे क्या-क्या लाभ हैं, क्या-क्या हानियाँ हैं और किस प्रकार से सरकार के द्वारा ये लगाए जाते हैं। इसी के साथ ये टॉपिक समाप्त होता है। Thank you very much.